दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल बैंकिंग जैन पे। आज की वीडियो में हम Bank of Baroda या फिर कह लें Vijaya bank और Dena Bank, इन तीनों बैंक, दोनों बैंकों का Bank of Baroda में मर्जर हो चुका है। तो इन तीनों बैंकों का एक साथ हम personalloan की स्कीम के बारे में देखते हैं। देखिए, पहले हम फीचर्स देख लेते हैं। इसके फीचर्स बहुत ही अच्छी हैं दूसरे बैंकों की तुलना में। Personal loan bank of Baroda का किनको मिल सकता है? उस एम्प्लॉय को जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट या प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हैं, कम से कम एक साल उनकी सर्विस हो गई हो, या जो सेल्फ एम्प्लॉयड या प्रोफेशनल है और उस बिजनेस में हो, कम से कम उनका एक साल हो चुका हो। एप्लीकेशन एप्लीकेंट की मिनिमम एज इक्कीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज जो सर्विस कर रहे हैं उनकी साठ साल और जो बिजनेस या सेल्फ एम्प्लॉयड है पैंसठ साल होनी चाहिए। मैक्सिमम लोन कितना मिल सकता है? मैक्सिमम लोन ये डिपेंड करता है लोकेशन के हिसाब से। अगर मेट्रो और अर्बन एरिया में ब्रांचेस है और आप वहाँ के हैं तो मैक्सिमम आपको दस लाख और मिनिमम एक लाख रुपया। और वही अगर सेमी अर्बन और रूरल एरिया में आप अप्लाई कर रहे हैं तो मिनिमम पचास हज़ार और मैक्सिमम पाँच लाख रुपया personalloan आपको सैंक्शन हो सकता है based upon your income and repayment capacity. Processing charge दो परसेंट ऑफ लोन अमाउंट लगता है, पर मिनिमम एक हज़ार है और मैक्सिमम दस हज़ार रुपया। अब हम देख लेते हैं इंटरेस्ट और अदर चार्जेस personalloan में क्या हैं और ये किस चीज़ पे डिपेंड करते हैं। देखिए, इंटरेस्ट रेट हुआ, प्रोसेसिंग चार्ज हुआ, या पेनल इंटरेस्ट हुआ, या प्री क्लोजर चार्ज हुआ, या लोन अमाउंट या टीनियर, ये डिपेंड करता है आप एक Bank of Baroda के एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं या नए कस्टमर हैं। अगर आप Bank of Baroda के कम से कम छः छः महीने से एग्जिस्टिंग कस्टमर है तो उस केस में आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लोन पे साढ़े दस रुपया लगेगा। वही processing charge two percent, minimum एक हज़ार, मैक्सिमम दस हज़ार प्लस जीएसटी, हम पहले भी देख चुके हैं। Penal interest two percent on over due amount, अगर कोई भी अमाउंट आपका ड्यू रह जाता है एक या दो ईएमआई तो उस पर दो परसेंट एक्स्ट्रा उस ओवर ड्यू अमाउंट पर पेनल इंटरेस्ट लगता है। प्री क्लोजर चार्ज, जैसे समझ लीजिए आप पाँच साल के लिए लोन ले रहे हैं पर उससे पहले अगर आप बंद कर रहे हैं तो आपकी कोई चार्जेस नहीं लगेगी। लोन अमाउंट कितना मिल सकता है पहले भी बताया था, मेट्रो और अर्बन के लिए एक से दस लाख और सेमी अर्बन और रूरल एरियाज के लिए पचास से पाँच पाँच लाख के बीच में। कितना दिन के लिए लोन मिल सकता है? अगर आप Bank of Baroda के एग्जिस्टिंग कस्टमर है छः महीने से तो आपको चार साल से पाँच साल के अंदर इस लोन को चुकाना होता है। अब हम आते हैं अगर अप्लीकेंट हैविंग अकाउंट रिलेशनशिप दूसरा बैंक में उनका अकाउंट है कम से कम छः महीना से Bank of Baroda के लिए और नए हैं, तो उस केस में उनको personalloan सैंक्शन हो जाएगा, पर वहाँ पे उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट साढ़े बारह रुपया लगेगा। प्रोसेसिंग चार्ज सेम है दो परसेंट, पेनल इंटरेस्ट भी सेम है दो परसेंट, प्री क्लोजर चार्ज इनमें भी नहीं है, और लोन अमाउंट भी सेम है based on location, metro urban के लिए दस लाख मैक्सिमम और सेमी अर्बन और रूरल के लिए पाँच लाख मैक्सिमम। इनको भी टेन ईयर चार से पाँच साल दिया जाता है।
देखिए, अब हम देख लेते हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होते हैं। देखिए, आपको एक loan application completely filled up होना चाहिए, साथ में आपको तीन पासपोर्ट साइज अपने फ़ोटो देने होते हैं। आपको अपने बैंक स्टेटमेंट पिछले छः महीने का और जो पासबुक है उसको अपडेट करा के देने होते हैं, और एक फॉर्म 135 होता है जिसमें आपको एसेट और लाइबिलिटी स्टेटमेंट रहता है, वो आपको फिलअप करके देने होते हैं। अब हम देख लेते हैं कि प्रूफ ऑफ रेसिडेंस में क्या चाहिए और प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। तो प्रूफ ऑफ रेसिडेंस में आप पासपोर्ट दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, पोस्ट पेड यूटिलिटी बिल जैसे गैस बिल या इलेक्ट्रिसिटी बिल दे इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, अपडेट पासबुक या बैंक स्टेटमेंट दे सकते हैं। वहीं प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और या रजिस्टर्ड रेंट, रेंट एग्रीमेंट अगर आप रेंट पे रह रहे हैं तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में PAN card, valid Indian passport, voter ID card again, driving licence और आपकी एम्प्लॉय आईडी कार्ड। हम दोनों में देख रहे हैं कि प्रूफ ऑफ रेसिडेंस या प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में Bank of Baroda Aadhaar card को एक्सेप्ट नहीं करती है। अब इनकम प्रूफ में क्या देना होगा? इनकम प्रूफ में अगर आप जॉब में हैं तो आपको लास्ट तीन महीने की पे स्लिप आपको देनी होगी और फॉर्म सिक्सटीन या आईटी रिटर्न। वहीं अगर आप बिजनेस और सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको पिछले दो साल की बैलेंस शीट और पीएल स्टेटमेंट देनी होगी, दो साल की आईटीआर देनी होगी और ट्रेड लाइसेंस वगैरह देना होगा। देखिए, इसकी सैंक्शन और एप्लीकेशन बहुत ईजी है। इसको आपको अप्रूव, आपकी एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए, अप्लाई करने के लिए आपको Bank of Baroda के मोबाइल बैंकिंग ऐप्स या वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ से अपनी एलिजिबिलिटी दे सकते हैं। अगर आपकी एलिजिबिलिटी बनती है, आप अप्लाई करते हैं तो आपको कस्टमर दूसरे ही दिन 24 घंटे के अंदर Bank of Baroda से फ़ोन आएगा और आपको सारी डॉक्यूमेंट सबमिट करने को कहा जाएगा। सारी डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद आपका लोन बहुत ही जल्द 24 आवर्स के अंदर आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। चलो दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो इस मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.